कि अगर हम भारत के नक्शे को एक बार बनाएं तो उसके बाद अंडरस्टैंड करें। मतलब आज छोटा सा टॉपिक है क्योंकि टाइम हमारे पास कम है, तो एक ऐसा टॉपिक पिक करते हैं जो जल्दी फिनिश हो जाए। तो <clears throat> अब जो हमारा हमारा टॉपिक है उस टॉपिक के अंदर हमें दो बातें समझनी है। एक तो 1526 में हमने मुगल एम्पायर को शुरू किया और 1707 में लाके हमने उसको फिनिश किया। साथ ही साथ हमने एक कहानी और समझने की कोशिश करी कि किस तरीके से भारत के अंदर मल्टीपल यूरोपियंस आए, जिसमें सबसे पहले पोर्चुगीज, पुर्तगाली, फिर डचेस को देख के हमें थोड़ा सा इग्नोर कर दिया, और उसके बाद ब्रिटिश या फिर मेजरली फ्रांस, इन लोग की कहानियों को देखा सिर्फ हमने कि किस कारणों की वजह से जो यूरोपियंस थे वो भारत के अंदर आए। जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हमने क्या देखा कि 1498 से ही यूरोपियंस का भारत में आना जो था वो स्टार्ट हो गया। तो इसका मतलब एक ही टाइम पे दो इतिहास साथ चल रहे हैं। एक इतिहास क्या कह रहा है कि भाई 1526 से लेके 1707 तक नॉर्थ इंडिया के अंदर मुगल एम्पायर ताकतवर है। उसी समय साउथ में जो आपके कोस्टल एरियाज हैं, जिसमें कलिकट हो गया, गोवा हो गया, गुजरात हो गया, या फिर इधर बंगाल, मसूलीपट्टनम जैसे या पौंडीचेरी नामक क्षेत्र हैं, जो आपके ये बंदरगाह वाले क्षेत्र हैं, कोस्ट हैं, इन कोस्टों पे आपके यूरोपियंस आके बैठ गए हैं। ये दो बातें हमने समझी। लेकिन अब इसके साथ साथ एक पॉइंट हमारे मन में ये भी आ रहा है जो आपको बताना बहुत जरूरी है बेटा, कि जब नॉर्थ इंडिया के अंदर, जब नॉर्थ इंडिया में बहुत पावरफुल किंगडम मुगल एम्पायर बना, तो उस समय मुगल एम्पायर के साथ साथ या उससे थोड़ा सा पहले 1336 में, 1336 में साउथ इंडिया में एक जगह है कर्नाटका में, उसे हम बोलते हैं कर्नाटका में एक जगह है हम्पी। कर्नाटका में एक प्लेस है हम्पी। हम्पी में एक नए साम्राज्य या एक नई डायनेस्टी ने अपना जन्म लिया। अब इस कहानी को थोड़ा समझते हैं। अगर हमने थोड़ा बहुत दिल्ली सुल्तान को ढंग से अब पढ़ा आप लोगों ने, उसमें अगर एक बात याद रखने वाली थी कि एक सुल्तान था, उस सुल्तान ने क्या किया, अपनी राजधानी को दिल्ली से, उसने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद शिफ्ट करी, जो आज का हमारा दौलताबाद या उस समय का देवगिरी और आज का महाराष्ट्र का क्षेत्र है, वहां पे। उस सुल्तान का नाम था मोहम्मद बिन तुगलक। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने क्या किया था कि अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थापित करी। जब उसने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थापित करी तो उसके साथ साथ एक चीज ये हुई बेटा उस समय के इतिहास के अंदर, जो कर्नाटका वाला रीजन था, इन क्षेत्रों के अंदर सुल्तानों की शक्ति बढ़ती गई। और सुल्तानों ने यहाँ पे दो काम किए, एक तो वही बेटा धर्म का विस्तार और एक तो अपनी राजनीति का विस्तार। जब इन्होंने अपने रिलीजियस डेवलपमेंट करने शुरू किए तो इन्होंने दक्षिण के बड़े बड़े जितने भी लोग हुआ करते थे या जितने भी दक्षिण में लोग हुआ करते थे उनको इस्लाम में कन्वर्ट करना शुरू कर दिया।
लेकिन फिर हमने क्या देखा कि इसी सुल्तान ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी को कुछ वर्षों के बाद दोबारा दौलताबाद से दिल्ली स्थापित कर ली। जब मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली से दौलताबाद से दिल्ली वापस गए और 1398 तक आते आते हमने क्या देखा था कि तुगलक एम्पायर खत्म हो गया, तो इसका मतलब क्या है कि मोहम्मद बिन तुगलक के बाद केवल एक सुल्तान थे, फिरोज शाह तुगलक गद्दी बैठे, जिसकी वजह से जो तुगलक डायनेस्टी थी वो कमजोर हो गई। जब तुगलक डायनेस्टी कमजोर हुई बेटा, तो ये साउथ इंडिया का हिस्सा जिसपे उन्होंने राज किया था, इन क्षेत्रों में एक नए राजवंश, एक नए परिवार का डेवलपमेंट हुआ हम्पी नामक स्थान पे। और वो जो परिवार था बेटा, उस परिवार का नाम इतिहास के अंदर लिखा गया दी Vijay nagar. नाम क्या है बेटा इनका?
The Vijayanagar.
Vijay nagar. और इनको हमने Vijay nagar एम्पायर कहा। सो दक्षिण भारत के इतिहास के अंदर हमने चोलास तक की कहानी को समझने की कोशिश करी थी, तो 1200 तक आते आते चोल खत्म हुए साउथ इंडिया में। चोल खत्म होने के करीबन 100 सालों तक सुल्तानों का राज था दक्षिण भारत में, सुल्तान के साथ संघर्ष चल रहे थे दक्षिण भारत के राजवंशों के, और उस लड़ाई के बाद जो ताकत और अगला साम्राज्य बना बेटा, वो था आपका Vijay nagar एम्पायर, जिसकी स्थापना 1336 के अंदर हुई और जिनकी राजधानी थी हम्पी। तो आज की इस छोटी सी कहानी के अंदर बेसिकली टाइम हमारे पास बहुत कम है, हम इस कहानी के अंदर कोशिश करेंगे कि Vijay nagar के बारे में वो थोड़ी थोड़ी बातें समझ लें जिससे हमें ये पता रहे कि जब इंडिया हम पढ़ रहे हैं तो एक समय मुगल एम्पायर चल रहा है, उसी समय जो हमारे कोस्ट एरियाज हैं, वेस्टर्न कोस्ट और ईस्टर्न कोस्ट पे यूरोपियंस आके बैठे हुए हैं, और उसी समय साउथ इंडिया के अंदर Vijay nagar एम्पायर नाम का एक बहुत ताकतवर साम्राज्य चल रहा है। अब Vijay nagar की बात अगर हम करें बेटा, तो Vijay nagar जो एम्पायर है आपका, बेसिकली इसका जो टाइम पीरियड है ये 1336 में Vijay nagar एम्पायर स्टैब्लिश हुआ और 1565 तक ये एम्पायर बहुत ताकतवर था। हालांकि Vijay nagar जो एम्पायर है, ऑल्दो जो Vijay nagar एम्पायर है बेटा, इस Vijay nagar एम्पायर की जो स्थापना थी वो 1336 से लेके मेजरली 1565 तक है, लेकिन उसके कई वर्षों तक, मैं कहूं 1650 तक Vijay nagar एक पावरफुल या साउथ इंडिया का एक माना जाना साम्राज्य है। तो इसका मतलब 1336 से लेके 1650 तक ये एम्पायर साउथ में स्टैब्लिश था। ऑल्दो 1565 के बाद इस एम्पायर का जो पावर था वो डिक्लाइन होने लग गया। तो अगर हम इसकी बात करें Vijay nagar एम्पायर की बेटा, तो Vijay nagar में चार परिवारों ने रूल किया। जैसे हमने मगध की कहानी पढ़ी थी, तो मगध की कहानी जैसा Vijay nagar की कहानी है। तो Vijay nagar की कहानी में Vijay nagar का जो परिवार है या साम्राज्य है, उस पर चार बड़ी फैमिलीज ने रूल किया। पहली जो फैमिली थी बेटा, उसका नाम था संगम फैमिली। पहली फैमिली थी संगम। संगम के बाद जो दूसरी फैमिली आई बेटा, वो थी सुलुव फैमिली।
तीसरी आई तुलुव, और उसके बाद चौथी थी आरविडु। ये थोड़ा दक्षिण भारत के नाम है तो एक बार समझ लें कि इस 1336 से लेके बेटा 1650 तक के पीरियड के अंदर जो विजयनगर एम्पायर है इस पे चार फैमिलीज ने रूल किया। जैसे हमने मगध पढ़ा था तो हमने क्या देखा था कि मगध पे चार परिवारों में से हरियंका परिवार था, फिर शिशुनाग परिवार था, फिर नंद फैमिली थी और एंड में मौर्य फैमिली थी। उसी प्रकार से जब हम विजयनगर का इतिहास पढ़ते हैं तो विजयनगर के इतिहास में उनकी गद्दी पे चार बड़े परिवारों ने राज किया विजयनगर पे। जो पहला परिवार था वो था संगम परिवार, जो दूसरा था वो सुलुभ परिवार, तीसरा तुलुव परिवार और चौथा जो था वो था आपका आरविडू परिवार। तो सबसे पावरफुल जो हुए बेटा इसमें एक तो संगम और एक तुलुव, ये दो बड़े ताकतवर परिवार हुए और इन्हीं दो बड़े ताकतवर परिवारों ने जो भी योगदान दिया था विजयनगर में, only these two family, Suluva and जो आरविडूज हैं ये सिर्फ नाम के लिए हैं, बट ताकतवर संगम है और तुलुव है। यहां तक बात क्लियर हुई बेटा?
यस।
ठीक है, चलो अब आगे अगर आगे स्लाइड देखें भाई अपनी, इसके बाद संगम सुलुव तुलुव के बाद अब उसी परिवार की बात करें तो हम दक्षिण भारत की अगर हम बात करें तो पहला पॉइंट हमने यही देखा था कि भाई हमारे पास एक किंगडम पढ़ने जा रहे हैं, इसका नाम है विजयनगर किंगडम, जिसका मेजरली जो टाइम पीरियड है 1336 से लेकर 1672 या 50 तक हमने लिखा है। और उसके बाद विजयनगर पे चार बड़े परिवारों ने रूल किया। There were four families who were ruling on the Vijayanagar. एक तो आपके संगम परिवार था जिसका टाइम पीरियड 1336 से लेकर 1485। दूसरा जो फैमिली थी that is Suluva family, 1485 से लेकर 1503, काफी कम समय तक राज था इनका। तीसरा बेटा तुलुव फैमिली 1503 से लेकर 1570 तक, और उसके बाद टिल the seventeen century अंतिम में जो था वो आरविडू परिवार था जो कि सेवनटीन सेंचुरी तक ताकत में रहा, मतलब 1672 तक ये ताकत में था, but although that is not so much powerful kingdom. तो ये चार बड़े परिवार हैं जिन्होंने विजयनगर पे रूल करने की कोशिश करी। अब विजयनगर को अगर भारतीय नक्शे में देखें बेटा तो भारत के नक्शे में एक बात समझ लें कि साउथ इंडिया का ये छोटा सा एरिया बना रखा है, तो इसको इस तरीके से समझे कि समझ लो मैं साउथ इंडिया का ये वाला हिस्सा हम पढ़ रहे हैं अभी, तो साउथ इंडिया में जो ये वाला रीजन है बेटा, इस वाले रीजन पे एक नदी बहती है जिसका नाम है कृष्णा। एक नदी है उसका नाम है कृष्णा, और कृष्णा की एक ट्रिब्यूटरी है तुंगभद्रा। बात समझे, एक नदी की बात करो जिसका नाम है कृष्णा और कृष्णा की एक सहायक नदी जिसका नाम है तुंगभद्रा। तो ये जो दो नदियां हैं बेटा, ऊपर वाली कृष्णा, नीचे वाली तुंगभद्रा, इन दो नदियों के बीच का जो एरिया है, इन नदियों के बीच का जो ये वाला एरिया है, जनरली ये वाला एरिया, इसे कहते हैं दोआब। दोआब मतलब जो दो नदियों के बीच का एरिया होता है that is consider as doab. तो जो ये दोआब है कृष्णा और तुंगभद्रा के बीच में, इसको नाम दिया गया रायचूर दोआब।
इसको नाम दिया गया रायचूर दोआब। तो अगर एक सिंपल क्वेश्चन बनता एग्जाम के अंदर कि which dynasty was ruling in the Raichur Doab या रायचूर दोआब के क्षेत्रों में किस साम्राज्य का ओरिजिन हुआ, so your answer become Vijayanagar empire. So Vijayanagar empire जो है उसके पास जो दो इंपॉर्टेंट रिवर हैं, एक है रिवर कृष्णा और एक है दूसरी रिवर तुंगभद्रा। तो कृष्णा और तुंगभद्रा के बीच में ही बसा था आपका Vijay Nagar एम्पायर। ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ बेटा?
Yes.
ठीक है, अब थोड़ा कहानी में अगर आगे बढ़े तो ये पहला परिवार तो अपना क्लियर हो गया। अब अगर हम बात करें संगम परिवार की, तो जो संगम फैमिली है, संगम फैमिली के जो पावरफुल राजा जिन्होंने साम्राज्य की स्थापना करी, उनका नाम बेटा दो भाई थे, हरिहर एंड बुक्का ब्रदर। हरिहर और बुक्का भाई हैं ये दोनों। कहते हैं इनके पीछे एक कहानी क्या है बेटा कि जब मोहम्मद बिन तुगलक दौलताबाद आए तो उन्होंने क्या किया, हरिहर और बुक्का दोनों को ही क्या बना लिया, उन्होंने इस्लाम में कन्वर्ट कर दिया। लेकिन जब दोबारा वो वापस गए तो उन्हें मौका मिला कि किसी भी तरीके से ये तुगलक के साम्राज्य से बाहर निकले। जब ये तुगलक साम्राज्य से बाहर निकले तो इनको इनके एक गुरु मिले जिनका नाम था विद्याधर। इनके गुरु थे विद्याधर या विद्रायण बोलते हैं कभी कभी इनको। तो विद्याधर नाम के इनके गुरु मिले इनको। उन्होंने हरिहर बुक्का को देखा, उनकी कंडीशन क्या थी कि उन्होंने इस्लाम कन्वर्ट कर लिया था, इस्लाम में कन्वर्ट हो गए थे। तो विद्याधर ने उनको बोला कि भाई ये क्या कर रखा है, तो उनको दोबारा से हिंदू धर्म के अंदर कन्वर्ट कराया और उसके बाद वहीं से उन्होंने हम्पी नामक स्थान पे एक विराट या Vijay nagar की स्थापना करी। तो उसमें सबसे पहले जो ब्रदर हैं वो है आपके हरिहर। तो संस्थापक हुए हरिहर। हरिहर के मृत्यु के बाद बेटा इस गद्दी पे आए बुक्का। तो दोनों भाई हैं, दोनों ने साथ में ही रूलिंग करना शुरू किया। तो फाउंडर्स में हमेशा हरिहर बुक्का दोनों का नाम आएगा, लेकिन पहले राजा हुए आपके हरिहर और उनके बाद बुक्का ने उनकी गद्दी को संभाला। हरिहर बुक्का के बाद छोटे छोटे कई राजा आए बेटा, लेकिन उनके बाद जो सबसे ताकतवर और बड़े राजा हुए जिनका नाम इतिहास के अंदर है और क्वेश्चन बनेगा हमारे एग्जाम के लिए, उनका नाम था देवराय फर्स्ट। देवराय प्रथम जो है ये बहुत ताकतवर राजा हुए इस संगम डायनेस्टी के। तो पहला परिवार संगम डायनेस्टी, उसके फाउंडर हरिहर और बुक्का, जिन्होंने Vijay nagar के साम्राज्य की स्थापना करी। कहाँ करी? आपका हम्पी नामक स्थान पे करी। और उसके बाद इनके गुरु थे विद्याधर, जिन्होंने इनको दोबारा से हिंदू धर्म में कन्वर्ट किया। अब बड़े ताकतवर राजा हुए देवराय फर्स्ट। देवराय प्रसिद्ध इसलिए बेटा ये पहले ऐसे राजा हैं Vijay nagar एम्पायर के जिन्होंने डैम बनाने की कोशिश करी, और खासकर किस रिवर पे, तो उन्होंने जो तुंगभद्रा रिवर थी आपकी, तुंगभद्रा रिवर, इस तुंगभद्रा नदी पे उन्होंने डैम बना, बनवाने की शुरुआत करी। पहले राजा ऐसे हुए जिन्होंने तुंगभद्रा पर डैम बनवाया। उसके बाद इन्होंने Vijay nagar की जो सेना थी बेटा उसको मॉडर्नाइज किया, ठीक है। साथ ही साथ अब बेटा यहां वाला पॉइंट देखना, ये एग्जाम के लिए बहुत ओरिएंटेड पॉइंट है कि एक इटालियन ट्रैवलर था, एक इतावली यात्री है, इट, इटली का एक ट्रैवलर जिसका नाम है निकोलो दी कॉन्टी या निकोलो कॉन्टी। साथ ही साथ एक रशियन मर्चेंट, रशियन व्यापारी है जिसका नाम है निकितिन।
ये दोनों व्यक्ति जो थे वो Vijay nagar पहुंचे किसके दौर में? देवराय प्रथम के दौर में। अब क्वेश्चन क्या फ्रेम करेगा? द इटालियन ट्रैवलर या निकोलो कॉन्टी विजिटेड इंडिया या visited Vijayanagar during the reign of. Niccolo Conti Vijayanagar में आए किसके राज में? तो आपका आंसर बनेगा देवराय फर्स्ट। ठीक है जी। साथ ही साथ बेटा एक बहुत प्रसिद्ध कन्नड़ लिटरेचर के जो ये हैं, इन्होंने कन्नड़ जो वो है आपकी साहित्य, उसके विकास में बहुत योगदान दिया। साथ ही साथ इनकी जो सभा थी उसमें एक जैन कवि थे जिनका नाम था मधुर। तो मधुर नाम के एक जैन कवि थे जो देवराय की सभा में बैठा करते थे। साथ ही साथ बेटा इन्होंने देवराय फर्स्ट ने एक किताब लिखी थी बेटा धर्मनाथ पुराण। तो ये सिंपल रखेंगे, इन्होंने किताब लिखी थी जिसका नाम था धर्मनाथ पुराण। अब एग्जाम के लिए जो बात है आपको पता होनी चाहिए इस स्लाइड से, तो पहली चीज बेटा who was the first Vijayanagar ruler जिसने डैम बनवाए तुंगभद्रा नदी पे, तो सर देवराय फर्स्ट। आर्मी को मॉडर्नाइज किया Devaraya first. Italian traveller Niccolo Conti किसके टाइम पे पहुंचे? देवराय प्रथम के टाइम पे। एक रशियन मर्चेंट व्यापारी है किसके टाइम पहुंचे? देवराय फर्स्ट के टाइम पे। और Vijay nagar एम्पायर के सबसे ताकतवर राजाओं में से एक नाम है आपका देवराय प्रथम का। उसके बाद इन्होंने किताब लिखी थी या मधुर नाम के एक जैन कवि इनकी सभा के अंदर बैठा करते थे। ये चार से पांच बातें आपको इनके बारे में पता होनी चाहिए। फिर बेटा अगली बात करें तो अगले राजा हुए जिसको हम कहते हैं greatest of the Sangam ruler. Sangam राजाओं में अगर सबसे ताकतवर कोई राजा है तो वो है देवराय सेकंड। तो है भाई greatest of the Sangam dynasty. Sangam राजाओं में सबसे ताकतवर जो राजा है वो है आपके देवराय सेकंड, देवराय सेकंड। ठीक है जी। अब इन्होंने जो रचनाएं करी, कहते हैं ऑथर है बेटा, तो उन्होंने कन्नड़ भाषा में दो तीन किताबें लिखी हैं। तो सोबा गिना सोने, एक सेकंड, तो उन्होंने कन्नड़ भाषा में कुछ किताबें लिखी हैं बेटा, सोबे गिना सोने। तो मैं आपसे बोलूंगा एक बार बस पढ़ लेंगे, इस पे इतना फोकस नहीं करना, इतना नहीं पूछेगा। लेकिन जो सवाल एग्जाम के अंदर आया है बेटा वो ये पूछेगा कि दक्षिण भारत में एक विख्यात मैथमेटिशियन थे जिसका नाम था परमेश्वरा। तो परमेश्वरा जो थे वो किसके किंगडम में रहा करते थे? तो परमेश्वरा जो थे वो देवराय सेकंड के समय या देवराय सेकंड से इनका संबंध है। साथ ही साथ बेटा देवराय सेकंड ने एक टाइटल लिया which is called as Gajabetgara. मतलब इनका मतलब इन्होंने हंटर ऑफ द एलिफेंट्स, तो हाथियों को मारा होगा, तो साथ ही साथ इन्होंने एक टाइटल लिया गजबेतगारा। ये बहुत एम्फेसाइज करने वाला पॉइंट है, एक मैथमेटिशियन जो है परमेश्वरा और दूसरा है गजबेतगारा। अब जैसे अगर हम देवराय फर्स्ट पढ़ रहे थे तो वहां हमने देखा भाई निकोलो कॉन्टी और निक्तिन नाम के दो ट्रैवलर्स या फिर व्यापारी भारत में आए। उसी प्रकार से बेटा कि एक यहां पे आप देखिए पर्शियन विजिटर है जिसका नाम है अब्दुल रज्जाक। बेटा इस पे स्टार बना लें, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है कि अब्दुल रज्जाक जो है वो किसके समय, अब्दुल रज्जाक किसके समय भारत में विजिट पे थे? यो आंसर बिकम देवराय सेकंड। ठीक है, वहीं अगर निकोलो कॉन्टी पूछे या निक्तिन पूछे तो आपका आंसर बन जाएगा देवराय फर्स्ट। अगर वही पूछे कि अब्दुल रज्जाक तो बन जाएगा आपका भाई देवराय सेकंड।
अब साथ ही साथ बेटा एक पॉइंट हमें ये भी याद रखना है, ठीक है जी, गजबेद गारा का टाइटल वगैरह ये हमने देख लिया, और साथ ही इनसे जुड़ी सारी बातें, Vijay nagar तुंगभद्रा पहला डैम बनवाया इन्होंने, और मधुर नाम के कवि, तो कंफ्यूज मधुर से ना होगा, मधुर जो है वो देवराय फर्स्ट के टाइम पे है, ठीक है जी, और जो परमेश्वरा है वो आपके देवराय सेकंड के टाइम पे। चले अब बेटा ये दो ताकतवर राजा पड़े संगम के, देवराय फर्स्ट और देवराय सेकंड।